हेलो एवरिवन अमीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे मैं हूँ सकेश बटनागर और आज दोस्तों मैं आपके साथ बहुत इंपॉर्टन टॉपिक डिसकस करने जा रहा हूँ जो हमारे बैंकिंग एक्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादे इंपॉर्टन रूल लग दोस्तों को शेयर कर तो और वीडियो को लाइक कर देजिए देखो दोस्तों अगर सीबी ऐसके बारे में अगर हम बातचित करते हैं तो सबसे पहले हमें जाना होगा सीबियो होता क्या है एन्ना इसका क्bas फूल speech होतार है इसका पूरा नाम है मैं banking solution तो दोस्तों ये तीन शब्द हैं core banking solution इन तीनों को ही मिलाके हम cbs के नाम से जानते हैं तो अब हमें जानना है होता क्या है दोस्तों देखी अगर हम इसके name को ध्यान से देखें हैं friends तो इसके नाम में last ने एक बड़ा आया है solution है किसी problem का solution किसी समस्य का हल या किसी problem का solution तो आप मुझे बताओ कि आपको problem पता है solution पता करने चले गए नहीं न तो दोस्तों देखो अगर हमें इससे दोस्ती करना है तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा problem जब तक हम मैं आपसे मैं इसका बोलू कि इसका answer भई five आ रहा है अब मैं बोलू बताओ क्या है question अब ऐसे कैसे बता दोगे बढ़िए जब तक आप यह नहीं बोलोगे सब कुस्तों बताईए ऐसे answer तो five तो पता नहीं कितने सारे question के होते हैं ना दोस्तों तो वहीं चीज़ है means लगे बग दो जार टीन चार ऐसे समझेव इस समय के रहाँ आजाओ दोस्तों दो वहजार दो जो जारतीन दो चार गर तो अगर पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए क्या दोस्तों इस समय भी बैंकिंग सर्वेसे इतना लेना ईजी था कि जितना आजकल नहीं क्या इस समय हम घ पैसे निकाल सकते हैं कि इस समय हम किसी भी बैंक की ब्रांच में जाके अपने पैसे जमा कर सकते दिन नहीं तो अगर हम धियान दे ये कुछ भी नहीं था क्या इस समय के हमारे एकाउंट नंबर जैसे कि आजकल के एकाउंट नंबर 16-16 अंकों के होते हैं 14 अंकों के होते हैं कुछ-कुछ तो दोस्तों 12 डिजिट्स के भी होते हैं अलग-अलग दोस्तों, आपने देखा होगा, पहले एक सबसे बडी समस्य ये थी, कि अगर आपका किसी बैंक में खाता है, जैसे मान लो SBI है, अब आपका SBI की इस वाली ब्रच में खाता है, तो अगर आपको पैसे जम्मा करने हैं तो आपको इसी बैंक की इसी विराज में जाना पड़ेगा निकालने हैं नहीं क्यों टेक्नोलोजी आप जो होती ना पड़ती वह तो मैं वाइल मैंसी जा जाता है दोस्तों एक मिनट में कि आपके खाते हैं पैसे जमा हो गए अब क्यों आप लाइन में खड़े होंगे ना पहले सारी चीज़े ऐसी नहीं होती थी पहले हर कम में समय रखता था अब हुआ क्या दीरे-दीरे समय बड़ा भई आपको बता है दीरे-दीरे समय बड़ा तो हमारे इंडिया में आने सुरू हो गए ना आपने देखा हुआ कि 1100 वाला वाइस ने आप साप वाला गेम खेला करते थे हैंना दोस्तों याद है वह वह वालम वाइल आया फिर और इंडिया में आया अने तो समय हमारे यह बेरांच है यह बैँसे जित्ती प्रांच किसको क्या कर इंटरनेट करके और सब 타N सरी किसे से तरिके से इस हुआ अब एक बाद बताइए मुझे जब सारी branches कर दी गई है हमारी तो अब कहीं से भी पैसा निगालो खाते में जाना जाना है या है ना कहीं करो अपने खाते में जाएगा से बात है लेकिन एक बार बताओ दोस्तों आप यूंटमारons नमबर भी तो यूणिक होना चाहिए है नब मान लो तुम्हारा account नमबर one two three four था इसमें भी यही था और इसमें भी यही था अब तुम्ने खाता निम से पैसा निकाला अब इस में से निकले गएंधर हो जाए गड़ोड़ जैएगी तो आपका account नमबर भी क्या कर दिया गया एक यूनिक account नमबर कर दिया गया और दोस्तों जब ये यूनिक अकाउंट नमबर करने की बात आई तभी हमारे पुराने वाले अकाउंट नमबर होते थे इस तरीके से जैसे मैंने एक जामपिल में लिखा है जैसे मेरे एक अकाउंट नमबर था था तो सो मेरे इसका वागा वह था था यहाँ जिन्दी के पहली बार देखा है साही बात है वही हो सकता आपने देखा मेरा तो था क्या करूं ठीक लेकिन हुआ क्या एक दिन में बैंक में बोच्छा ब्रांच में एंट्री वेंट्री कराने गया बैंक में तो उसने बोला यह नहीं है उसने बड़ा लंबा चोड़ा लिख दिया इस तरीके से 800 ऐसा कुछ क कुछ करतें देखा मैं टाना दोस्तों लेकिन उस समय तो मने कुछ कि नहीं तो है कि यह मेरा चार उंकों का या तियड़ा मेरा एकाउंट नंबर दो अपनगय करते तो समय एक दम से इतने बड़े एकांट नंबर में कैसे बदल गया इस पॉइंट तो है बहुत से वच्चे बोलते हैं सर पॉपॉलेशन बढ़ गई मैंने का वा कमाल है वह अगर मान लो पॉपॉलेशन बढ़ गई तो क्या सारे के सारे पॉपॉलेशन पैदा होती बैंकों में खाते कलवाने शुरू कर दिये हैं ऐसा तो नहीं देना दोस्तो जो वही कुछ लोग कहते हैं जर खाते यादा खुलेशन चौलो दोस्तों मान लिए मैंने बात आपकी अगर खाते जादा खुले तो मोधी जी की जंदन ही जोटना क्या करना आया थी वही है जिसने को रोड़ों में खाते कुल दी अगर सब के पार दिए खाते होते तो उन Slumber अन्बर बनाती जब यूनीक अन्बर बना तो हर एक customer का एक अकोंन नंबर एक ऐसा अकोंन नंबर वो गया दोस्तों जो पूरे bank में किसी और का नहीं हो सकता जैसे आपको mobile नंबर वई मान लो आपके पास एर डेल किसे में आपके पास कोई नंबर है क्या वो का नंबर किसी और के पास हो सकता है नहीं जब तक आप उसे यूज़ करेंगे वो नंबर किसी और के पास नहीं है अब ना उस पर कॉल करूंगा तो आपके पास ही तो लगेगी भाई और गली तो नहीं लग सकती वह आपका कैसे नंबर है सभाना की एक अग्सक्राइब के कारम है करेभा हैं मैं किसी भी बैंक बैंक में किसी पैसे निकल यह तो मेरे सीवीस के वजसे हम अपने पैसे को ठाहिते हैं तो कैसे क्यूम कर दिया है दो आपका आया है तो नुदू से बाइटें बेड़ Cities जमा में खर कर तो और आपका इंडिया है थी अगर आप तो यह सब किसने लाया यह सर्फ और सिब्स के कारण हो पाया है दोस्तों जिसका आज हम भरपूर आनंद ले रहे हैं जिसने हमाई जिन्दिकी को बहुत असान मना दा रहा है अब कोशन यह है कि सब्सक्राइब कैसे आता है देखो यहां से सिंपल में पहला कोशन तो यह पू बोलते हैं तो उसका अंसर है कोर बैंकिंग सॉल्यूशन बोलते हैं दूसरा कोशन दोस्तों यहां पर एक और आता है अगर आप थ्यान दें तो दोस्तों मैंने सीब्स में कोर का फुल फॉर्म में देखो को बड़ा-बड़े अक्षरों में लिखा है हाँ है ना बिल्कुल क्यों लिखा मेरा मन थोड़ी कर रहा था अरे भाई इसकी फुल फॉर्म है जो मारे एक्जाम में आती है आती है ना आती है इसका फुल नेम बतावना जरूरी है मोस्त इंपॉर्ट है फॉर एक्जामिनेशन चलिए और सच बताओं अगर आपने इन चार शब्दों को समझ किता असान नाम है को कुछ भी पूछ सकता है अब से एक्जाम में कि CBS में को कोर में सी का मतला बताओ और का मतला बताओ इक मतला प्रीवियस एर कोश्टन उठाके देखो मिलेगा अब यह होता क्या है इसको हम समझ लेते हैं देखो सेंटलाइस यानि की बैंकों की जितने भ कर सकते हो या फिर मनी का लेंदेन कर सकते हो इधर से उधर क्या होता है लेंदेन ही तो इसको बेजो उस से लो उसको बेजो है ना यह सारी बाते हम कर सकते हैं किसकी वज़ए से सिर्फ और सिर्फ सीवीएस मतला कोर बैंकिंग सॉल्यूशन की वज़ए से तो यही वो टेक् क्विश्टन की पहुंए भी दीजिए कमेंट में उसको देख लेंगे ठीक है अब इसी का एक दोस्त है जो बहुत इंपॉरेंट है उससे दोस्ति कर उसका नाव है सीटी एस सीटी एस के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों पहले इसका फुल फॉर्म जान दो चेक ट्रंकेशन सिस्टम चलो बताता हूँ देखे दोस्तों अगर मैं सीटी एस को लेके बात करता हूँ तो इसका पूरा नाव मैंने आपको बता दिया चेक ट्रंकेशन सिस्टम यह है इसका फुल फॉर्म अब आपको एक बात तो क्लारिफाई हो गई कि इसके कहानी किस से संबन्दित है चेक से चेक आप जानती है चेक का इस्तमन करते हैं बैंक में चेक लेकर आते हैं चेक लगाते होंगे चेक यूज़ भी करते होंगे वही चेक ट्रंकेशन है मीन वर्ड अगर आपने इस समयल्या ट्रंकेशन का मतलब क्या है तो समयल्लो से डियस खतब दोस्तों याद रखन कानी के बात चल रहा है यहां पर चलो समझते हैं दोस्तों याद रखना इसकी कहानी को समझने के लिए वही पुरहर सट अ आजाओ तीन-चार के समय वही पुराने दिन होना आजाओ तो दोस्तों यह बताओ कि पहले हमारा जो चैक के क्लियर ही होती थी और आज के समय में होती है कि से मैं अगर आप ध्यान देंगे नहीं ऐसी जमीन आस्मान कंतर है कैसे बताता हूं देखो दोस्तों कि पहले हम जब रहे हम चैक को लेखे जाते थे चलो मैं और अब दोनों समय यही होता है लेकिन अब होता काई अंतर है इसके पीचे की कहानी में मतलना आपका काम ख़तम बेक़्छाउंड में कै चलता है पहले यंद की चलता है और आप की चलता है वो बता हमाँ icons पहले वाला पहले क्लब आया होता था जिस bank का नाम चेक के उपर दिखा है माल लो मैंने आपको चेक दिया for example वो access bank का check है एक एक्जामस को माल दिया तो अब क्या करेगा आपका x y z bank इस bank को physically access bank के पास लेके जाएगा ठीक है physically का मतलब होता है दोस्तों कोई इंसान लेके जाएगा जिसे cycle पर post master साब आते हैं ना हमाई डाक लेके वैसे लेके जाएगा और access bank के पास जाके इसे verified करवाएगा verify कैसे अब माल लो भई ये बंदा लेके आया एक access bank के पास check अब access banks को verify करेगा ये check असली है नकली तो नहीं पहला point दूसरा चीज यहां पर मेरे जो signature और वो फरजी तो नहीं है match कर रहा है मेरे account से match करेगा तीसरा point वो ये check करेगा कि ये बताईए कि मेरे खाते में उत्ता पैसा है जितने वो मैंने check काटा है है ना ये सब चीज़े check करेगा account number सही लिखाएगा लगतों ने लिखा ये सब चीज़े check करेगा सब चीज़े check होने के बाद अगर सब सही है तो check को clear कर देगा और मेरे पैसे कट जाएंगी खाते से और आपके खाते में पैसे पहुंच चाहेंगे तो पहले दोस्तों ये था physical अब आप बताओ क्या इतना सब कुछ होने में टाइम लिखता हो अब मान लो एक सब्सक्राइब में एक चैक आया आज तुम्हारा दस दिन तब को चैकिन आए तो क्या तुम्हारे एक चैक को लेती आने बैठा हो नहीं होता गया था दोस्तों वह इखटा करता था चैको को कलेक्ट करके एक तरीके से ऐसे मान लो नहीं दिन बना रखे थे कि 15 दिन में लेकर जाना है तो इस तरीके से तुम्हारे चैकों की क्लियरिंग करने के लिए जाना थे अब एक्सिस बैंक के पास चैक आया तो एक स लगता था चैक को क्लियरिंग हो यह चीज़ें क्ता महीने में एक हमारा किलियर होता था ऐक तरी टे टेकल आँच कल आज कल तो आपको पताई है मैं जाता है इस तो फास्ट वो कैसे यह सब चीज़ें हूएं क्या सब बताते हैं दोस्तों यह सब माले आप दीरे दीरे समय बढ़ा और जब टेक्नोलोजी आई तो दोस्तों हमारे इंडिया में एक टेक्नोलोजी आई 2010 में और उस टेक्नोलोजी का नाम है सीटीएस और इसने क्या करा चेकों के इस फिजीकल दीए और इसकी जग़े लाया एलेक्ट्रोनिक फिलो आज कल दोस्तों चेक की फिजीकल फ्लो नहीं होती है Electronic flow होती है, अब electronics flow कैसे होती है बताता हूँ, देखें दोस्तों, अब होता क्या है, जब आप check box में check drop करके चले जाते हैं, तो आपका check bank वाले हैं से निकालते हैं, और इस check को clearing house में पहुचाया जाता है, हर एक bank का एक अपना क्या होता है, clearing house होता है, और वहाँ पे इसको electronically, क् कि एलेक्ट्रोनिक वेयरिफिकेशन के लिए बेह जाता है और वह मशिन ऐसी होती है कि जो चेक है आपका उसकी इलेक्ट्रोनिक image, यह image create कर देती है, और यह जो electronic image होती है, दोस्तों, बिल्कुल same जो आपका check physical है, उसकी एक duplicate copy बना देगी, जैसे scanner करता है, लेकिन scanner दोस्तों क्या watermark scan कर पाएगा, नहीं, कि चेकों की जो other security होती है, उसको scan कर पाएगा नहीं, तो यह high quality की machines होती है, जो पिल्कुल hobo image check की create कर देगी, electronic payment, अब उस electronic image को ही send कर दिये जाएगा, वेरिफिकेशन को अब जहाँ पहुची है, वो उसको verify करेगा, है न दोस्तों, electronically verify करेगा, signature match करेगा, number check करेगा, security check करेगा, सब कुछ check कर गेगा, सब कुछ सही होगा, तो मेरे खाते से प पहले के लेरिंग में और आज के लेरिंग में कितना कितना जमीन आस्बंद गनते रहे, अब आपका चैक का कई physical flow हुआ, कोई इनसान उठा के लेके जा रहा है, नहीं हुआ, तो यही system जिसने चैकों के physical flow को बिल्कुल खतम कर दिया, उसी को बोलते हैं क्या दोस्तों, cts check tr communication system, अगर अब ध्यान देंगे, एक बात और बताता हूँ, आज कल की चैक हैं दोस्तों, पुराने वाले चैकों से काफी अलग है, पहले हमारे नॉर्मल जो कागज का तुकड़ा होता है ना, यज़ा है रफ कॉपी होती थी पहला है, उस तरीकी के चैक होते हैं दोस्तों, आज कल के चैक हार अब ध्यान देंगे दोस्तों, तो उसमें कुछ फीचर्स होते हैं, जैसे वाटर मार्क, पहला पॉइंट, लेखा होगा आप, हर एक चैक पे जनरली वाटर मार्क लिखा होता है, SPI, PNB, HDFC, इस तरीके से लिखा होता है, दूसरी चीज़ आपने नोटि करा हो, दोस्तों, जहां पर आपका यह खाना बना होता है, अकाउंट नमबर लिखा होता है, ना, उसके नीचे अगर आपने ध्यान दिया होते हैं, जो कि हमारी मशीन जो है, रीट करती है, एक तरीके से कोडिंग वगरा कह सकते हो, जैसे क्योर्टी परपस के लिए यूज होता है, दोस्तों, एक सीटी एस टू जीरो एंजियो, नोटिस किया होता, सहीम इदर भी यह बात लिखी होती है, कुछ चेप में है, तो इससे क्या पचलता है, इससे पचलता है, कि यह चैक सीटी एस अनैबल है, दोस्तों, पहले एक चैक को फूजिकली वैरिफाई करा ज लगा सकते हो, वो निकल के आजाएगा, नहीं निकल के आएगा, हैना, विकॉस मशीन, अलग-अलग क्वालिटी एकसर करते है, पटिकुलर लेवल गा, उसको आपको बनाना पड़ेगा, अपने कंटेंट को सतहरना पड़ेगा, अपने इस डॉकुमेंट को इंपूफ करना पड़ेगा, तो यह जितने भी चेक हैं, आज करना दो यूज करते हैं, दोस्तो, CTS Unable है, आता है लिखा हुआ, CTS Unable Check, मतलब हमारी मशीन जो है CTS, वो उसको राम से रीट कर सकती है, उसको इसको स्कैन कर सकती है, वो नॉर्मल चेक की तरह नहीं है, उस छोड़ा सा हटके इसका मतलब यह होता है, अब आप बोलोगे, सर ऐसा होने से हुआ गया, फायता क्या होएं बताओ, देखो दोस्तों, यहाँ पर हमें इसके एडवांटेज बताता हूँ, सबसे बड़ा, सबसे असान, सबको पता है, सर चेक की क्लेरिंग का टाइम कम हो गया, टाइम रिडि इसके बड़ा गए चेक की, अब यह जब फीचर लग गए है, वाटरमार्क लग गए है, तो इसकी डुपली कैसी काम हो गई ना, हर कोई वाटरमार्क थोड़ी बाचा पा देगा, पहला तो बहुत आई बहुत आँ दोस्तों, जब नकली नोट बन सकता है, तो चेक की क्या वैल्यू है, चेक तो पहले बने जाए जिन दकली, लेकिन अब थोड़ा सा सेक्यूरिटी रीजन्स वड़ चुके हैं, है ना, तो इसलिए थोड़ा सा सेक्यूर होगे, चेक और जादा से स्क्यूर होगे है, पहले से कंपार तीसरा पॉइंट, इजी प्रोसेस हो गया, है चौती चीज क्या होगी फायता, वह एक वह दो जब वो इनसान लेके जा रहा है, कि खर्चाना होगा, उसके आने जाने प्रिमें चला जाएगा, विचरा महनत कर रहा है, इतनी तुम्हारे चेकों को लेकर जा रहा है, हो सकता है और यह उसे और पर जाना पड़ता हो, हो सक सब्सक्राइब है ना दोस्तों, मेंस किते सारे बेनेफिट हुए, तो यह सब बेनेफिट किसके वदलत होगा है, इस और पॉसिबल ऑन्ली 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 वन टेक्नोलोजी रिसकॉर्ट सीटी एस चेक ट्रंकेशन सिस्टम, जिसमें आपकी हमाई जिल्दी को बहुत असान सब्सक्राइब है, तो उम्हीद करता हूँ, यह भी आपको सारी चीजे किलियर हो गई होगी, एक्जाम में कुर्शन कैसे पूस्ट है, मैंने आपको पता दिया, चेको के फिलो पर लगाई, जिसने उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, चेक ट्रंकेशन सिस्टम बोलते सब्सक्राइब है, तो आपको और अच्छे से क्लारिफाई हो जाएगा, अगर कोई डाउट है यहां तक कि घाने में, क्योश्टन के फम में पेचो, और अपने डाउट क्लास के लिए मैं मैं आपको डाउट को समझा दूँगा, ठीक है, अदर्वाइस नेक्स क्लास में आ आपको ले रहो, कमेंट में लिख दीजिए आपके न और एक इंपॉर्टन चीज़ दोस्तों, अगली क्लास में बहुत अच्छा टॉपिक लेकर आ रहा हूं मैं आपके लिए, तो सारे बच्छे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक जरू करते रहा कर औ लो और एक बात और पता हूं इस तो मेरे भी नए कोर्स आएं भी या ठीक है अलग अलग एजुके तो आप भी आईए और जल्दे से जुड़के पढ़ाई करना शुरू कर दो, आप तो आप क्लास के अलावा, अगर क्लास में डाउट क्लियर नहीं हो पाता है, एक परसें में जाकर अपने डाउट को इमेडियर कर सकते हो पता है आपको, और एक सबसे बड़े इस समय बड़े मस्त आफर चलना है, इनका बैने फिट लेजिए दोस्तों, एक साल पर चार महीने का फिरी, दो साल पर आट महीने का फिरी सस्क्रिप्शन मिलना है, सीटी ले ले लो, दोस्तों, जो हजर पाईस में सीटी आई रहा है, आपको पता है, जब सीटी आ रहा है, तो अभी से क्योंना सीटी को कॉलो करें, तो सारे बच्चे सीटी दीजिए, एक साल पर च्छै मेने का फिरी, दो साल पर बारा मेने का फिरी मिलेगा आपको, यानि कि दो साल वाला ल लो जल्ली से सब्सक्रिप्षिन लेकर पढ़ना शुरू कर दो अगर आप फस्ट यह में हो न अभी जले ले भाई अब तो थम्हें है यह तुम सेकेंड एर में तो एक साल लेट हो दो साल लेट हो गए हो जा रहा हो क्या बोलो बताओ न तो जल्ली जल्ली दीजिए पढ़ना को शेयर करो अगर अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए का दोस्तों और एक इंपॉर्टन चीज अगर आपकी मन में कोई और टॉपिक्स चाहते हैं आप चाहते में किलास के और अधर टॉपिक्स पर वीडियो नाउं तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में प्लीज अगर आपए।